नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं पर्यावरण अध्ययन के तीस अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। ये एक practice set है, कल हमने बाल विकास का practice set डाला था, अपलोड किया था, उसमें काफ़ी अच्छा आपका रिस्पॉन्स मिला। आपके काफ़ी कमेंट्स आए कि सर सभी सब्जेक्ट के practice set लाइए, तो ये पर्यावरण का practice set है जिसमें आपको तीस प्रश्न मिलेंगे। इसमें आप यदि बीस अंक प्राप्त करते हैं तो आपकी जो तैयारी है पर्यावरण अध्ययन की काफ़ी अच्छी है। तो आपको यहाँ पर बीस प्लस अंक प्राप्त करना है और हर प्रश्न का आपको कमेंट्स के माध्यम से आंसर देना है और अंत में टोटल आपको बताना है कि इन तीस प्रश्नों में आपको कितने नंबर आए। तो शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है हमारा पर्यावरण अध्ययन का। निम्नलिखित में से कौन सी नदी अपना रास्ता बदल बदलते रहने के लिए प्रसिद्ध है? यहाँ पर आपको बताना है कौन सी नदी है जो अपना रास्ता बदलते रहने के लिए प्रसिद्ध है। नर्मदा नदी है, वो कोशी नदी है, ब्रह्मपुत्र नदी है या फिर दामोदर नदी है। तो याद रखिएगा वो है कोशी नदी। कोशी नदी एक ऐसी नदी है जो अपना रास्ता बदलते रहने के लिए ये प्रसिद्ध है। और कोसी नदी याद रखिएगा ये गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। कोसी नदी यदि पूछे कि गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है तो वो कोसी नदी है। और यह माउंट एवरेस्ट के पास गोसाई थान चोटी से निकलती है तथा नेपाल होते हुए बिहार में प्रवेश करती है। यदि आपको नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ कि ये बिहार में इसे शोक नदी के नाम से भी जाना जाता है। याद रखिएगा, यदि पूछे कि बिहार का शोक कौन सी नदी को कहते हैं तो वो है कोसी नदी। और नेपाल में इसे क्या कहते हैं कोसी नदी को, तो याद रखिएगा नेपाल में इसे सप्तकोसी के नाम से जाना जाता है कोसी नदी को। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। यहाँ पर थोड़े थोड़े मैं आपको समझाते भी चलूँगा ताकि आपको सभी तरह की जानकारी आपको इससे संबंधित प्राप्त हो जाए। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। दूसरा प्रश्न है, क्योटो प्रोटोकॉल का प्रथम शिखर सम्मेलन किस देश में आयोजित किया गया था? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका, जर्मनी, जापान या फिर स्विट्जरलैंड। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा जापान। याद रखिएगा क्योटो प्रोटोकॉल का प्रथम शिखर सम्मेलन जापान देश में आयोजित किया गया था। अब बात करते हैं कि क्यों किया गया था इसका आयोजन। तो इसका आयोजन पर्यावरण की देखरेख के लिए किया गया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। तीसरा वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही होगा। भोजन में नमक का क्या महत्व है? यहाँ पर जो भोजन में हम नमक का जो उपयोग करते हैं उसका क्या महत्व है ये आपको बताना है। पानी में भोजन के कणों की विलेयता में वृद्धि होती है, इसलिए भोजन के पाचन के लिए जरूरी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के उत्पादन में सहायक करना है, इसलिए सहायता करता है, इसलिए खाना पकाने की प्रक्रिया को आसान करता है, इसलिए, या फिर भोजन का स्वाद बेहतर बनाता है, इसलिए भोजन में नमक का क्या महत्व है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा भोजन के पाचन के लिए जरूरी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के उत्पादन में सहायता करता है, इसलिए भोजन में नमक की आवश्यकता होती है। तो राइट आंसर आपका क्या होगा यहाँ पर बी वाला होगा।
अगला प्रश्न, विटामिन बी टू का दूसरा नाम है। यहाँ पर देखिए विटामिन बी टू का दूसरा नाम पूछा गया है, या फिर कह सकते हैं कि विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है। थायमिन है, हीमोग्लोबिन है, रिबोफ्लेविन है या फिर डेक्रोज है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा रिबोफ्लेविन। याद रखिएगा विटामिन बी टू का जो दूसरा नाम है या फिर रासायनिक नाम होगा वो रिबोफ्लेविन होगा। एक प्रश्न और पूछा जाता है कि विटामिन बी टू किस प्रकार का विटामिन है, तो ये जल में घुलनशील विटामिन है। यहाँ दुग्ध उत्पादों, केला एवं हरी सेम से प्राप्त होता है विटामिन बी टू। याद रखिएगा आपका राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर तीसरा वाला होगा। यदि आपने सी विकल्प चुना है तो आंसर एक नंबर आप और आपका जोड़ लीजिएगा। पांचवा प्रश्न है, उस विटामिन का नाम बताइए जो किसी भी पशु खाद्य में नहीं पाया जाता। किसी भी पशु खाद्य में ऐसा कौन सा विटामिन है जो नहीं पाया जाता? विटामिन बी ट्वेल्व है, विटामिन सी है, विटामिन डी है या फिर विटामिन के है। सरल सा प्रश्न है, यदि आप अच्छे से इसको ध्यान से पढ़ेंगे तो आप इसका आंसर पाएंगे विटामिन सी। याद रखिएगा जो विटामिन सी है ये किसी भी पशु खाद्य में नहीं पाया जाता है, यह मुख्यतः खट्टे फलों में पाया जाता है। और विटामिन सी जो विटामिन है दोस्तों यहाँ भी जल में घुलनशील विटामिन है। और इसका रासायनिक नाम पूछे तो इसका रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक अम्ल, जैसा कि आप सभी को पता होगा। और इसकी कमी से कौन सा रोग होता है, तो इसकी कमी से स्कर्वी रोग होता है। याद रखिएगा, एक बार फिर दोहरा देता हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी है। विटामिन सी किसी भी पशु खाद्य में नहीं पाया जाता, यह मुख्यतः खट्टे फलों में पाया जाता है। विटामिन सी जल में घुलनशील विटामिन है और इसका रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक अम्ल है और इसकी कमी से स्कर्वी रोग होता है। जानकारी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। आपका राइट आंसर यहाँ पर बी वाला होगा। छठा प्रश्न है, कौन सा विटामिन रक्त का थक्का बनाने में सहायक है? सरल सा प्रश्न है, आप सभी को इसका आंसर पता होगा। विटामिन बी है, विटामिन सी है, विटामिन के है या फिर विटामिन ई है। वहाँ कौन सा विटामिन है जो रक्त का थक्का बनाने में सहायक है, तो वो है विटामिन के। याद रखिएगा विटामिन के रक्त का थक्का बनाने में सहायक है और यहाँ वसा में घुलनशील विटामिन है। याद रखिए किस प्रकार का विटामिन है ये, तो यहाँ वसा में घुलनशील विटामिन है विटामिन के। तो याद रखिएगा राइट आंसर आपका यहाँ पर तीसरा वाला होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, सातवां प्रश्न है और इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मृदा जल तनाव निम्न में से किस उपकरण द्वारा मापा जाता है? मृदा जल तनाव इन चारों विकल्पों में से किस उपकरण द्वारा मापा जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फोटोमीटर, पायरोमीटर, साइक्रोमीटर या फिर टेंसियोमीटर। तो याद रखिएगा ये नापा जाता है टेंसियोमीटर से। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मृदा जल तनाव टेंसियोमीटर उपकरण से मापा जाता है। तो यहाँ पर डी वाला विकल्प आपका सही होगा।
आगे बढ़ते हैं, आठवां प्रश्न है, जलीय पौधों का भोजन स्रोत होता है। यहाँ पर देखिए जलीय पौधों का भोजन स्रोत पूछा गया है, कौन सा होता है? पादप प्लवक, समुद्री खरपतवार, जलीय प्लवक या फिर प्राणी प्लवक। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा पादप प्लवक। याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जलीय पौधों का जो भोजन स्रोत होता है वो पादप प्लवक होता है। यहाँ पर पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। थिल्लाना एक प्रारूप है। यहाँ पर जो थिल्लाना है ये किसका एक प्रारूप है? कथक का, कुचिपुड़ी का, ओडिसी का या फिर भरतनाट्यम का। सबसे पहले जानते हैं कि थिल्लाना होता क्या है। थिल्लाना एक संगीत कार्यक्रम के अंत में प्रदर्शित किए जाने वाला एक तेज एवं जीवंत नृत्य है। अब बात करते हैं कि इसका उपयोग कहाँ होता है, तो इसका उपयोग होता है भरतनाट्यम में। भरतनाट्यम में अंतिम में या फिर कह सकते हैं कि जब भरतनाट्यम खत्म होने वाला होता है तब थिल्लाना का उपयोग होता है। तो याद रखिएगा थिल्लाना एक जो प्रारूप होगा वो भरतनाट्यम का होगा। यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। दसवां प्रश्न जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पंचायती राज प्रणाली पहले किन दो राज्यों में लागू की गई? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आपको जानकारी भी होगी, यदि नहीं है तो मैं आपको इसकी जानकारी दूंगा। यहाँ पर पंचायती राज प्रणाली पहले किन दो राज्यों में लागू हुई, इसके बारे में पूछा गया है। आंध्र प्रदेश और राजस्थान, असम और बिहार, अरुणाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश, पंजाब और चंडीगढ़। कहाँ पर हुई थी? तो ये हुई थी आंध्र प्रदेश और राजस्थान। याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को 1959 को राजस्थान के नागौर जिले में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था द्वारा स्थानीय स्वशासन का उद्घाटन किया। यदि सबसे पहले पूछे तो वो कौन सा राज्य होगा? राजस्थान होगा। सबसे पहला राज्य राजस्थान है और दूसरे नंबर पर आता है आंध्र प्रदेश। याद रखिएगा, फिर दोहरा देता हूँ, प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ 1959 को राजस्थान के नागौर जिले में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था द्वारा स्थानीय स्वशासन का उद्घाटन किया। इसके पश्चात पंचायती राज प्रणाली नवंबर उन्नीस सौ उनसठ में आंध्र प्रदेश में लागू किया। सबसे पहले कहाँ पर किया? राजस्थान में किया 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ 1959 में, और दूसरा कहाँ पर किया? आंध्र प्रदेश में नवंबर उन्नीस सौ उनसठ में। याद रखिएगा, आंध्र प्रदेश और राजस्थान आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। यदि सन आप याद रखना चाहे तो याद रख सकते हैं, एग्जाम में पूछा जाता है। तीसरा प्रश्न है, तीन सॉरी तीन स्तरीय पंचायती राज में शामिल है। जो तीन स्तरीय पंचायती राज है उसमें कौन शामिल है? ग्राम स्तर पंचायत। चार विकल्प आप ध्यान से पढ़ेंगे, वीडियो को पुश कर लीजिएगा, चार विकल्पों को ध्यान से पढ़िएगा, उसके बाद आंसर का आ, आंसर दीजिएगा कि इसका सही आंसर कौन सा है, क्योंकि मैं डायरेक्टली इसका आंसर बताने वाला हूँ। इसका आंसर होगा तीसरा वाला। त्रिस्तरीय पंचायती राज का अर्थ होता है ग्राम स्तर पर ग्राम सभा या फिर ग्राम पंचायत, ब्लॉक स्तर पर ब्लॉक पंचायत और जिला स्तर पर जिला स्तर पर जिला पंचायत, जिसे तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा लागू किया गया। यदि पूछे कि इसको कौन से संविधान या फिर कौन से अधिनियम के तहत लागू किया गया? तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा इसे लागू किया गया। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर कौन सा होगा? तीसरा वाला होगा, ग्राम स्तर पर ग्राम सभा या फिर ग्राम पंचायत, ब्लॉक स्तर पर ब्लॉक पंचायत और जिला स्तर पर जिला पंचायत। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। काला आजार रोग का वाहक है। यहाँ पर जो काला आजार है ये किसके कारण होता है, इसका वाहक कौन है, इसके बारे में आपको बताना है। एनाफिलिज मच्छर है, क्यूलेक्स मच्छर के कारण होता है, सीसी मक्खी के कारण या फिर सेंड मक्खी के कारण। तो याद रखिएगा काला आजार को काला बुखार भी कहा जाता है और यह सेंड मक्खी के कारण होता है। ये लिस्मानिया दोनोवानी नामक प्रोटोजोआ की वजह से होता है और इसका वाहक कौन है, काला आजार या फिर काला बुखार का, तो यह है सेंड मक्खी। यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। पेंथरा डिग्रिस वैज्ञानिक नाम है। जो पेंथरा डिग्रिस है ये किस का वैज्ञानिक नाम है? चीता का, बाघ का, बकरी का या फिर वहल का। काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी सरल है, एग्जाम में पूछा जाता है। तो ये है बाघ का। याद रखिएगा पेंथरा जो डिग्रिस वैज्ञानिक नाम है ये बाघ का वैज्ञानिक नाम है पेंथरा डिग्रिस। यहाँ पर बी वाला विकल्प आपका सही होगा। प्रसिद्ध चित्रकारी भारत माता किस चित्रकार ने बनाई थी? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। गगेंद्र नाथ टैगोर ने, अविंद्रनाथ टैगोर ने, नंदलाल बोस ने या फिर जेमिनी रॉय ने। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा भारत माता की जो प्रसिद्ध पेंटिंग है वो भारतीय चित्रकार अविंद्रनाथ टैगोर द्वारा बनाई गई थी। अब बात आती कब बनाई गई थी, तो याद रखिएगा ये 1905 में बनाई गई थी। याद रखिएगा भारत माता की प्रसिद्ध पेंटिंग भारतीय चित्रकार अविंद्रनाथ टैगोर द्वारा 1905 में बनाई गई थी। यहाँ पर बी वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, अलकनंदा और भागीरथी नदियों के संगम का क्या नाम है? यहाँ पर देखिए अलकनंदा और भागीरथी नदी कहाँ पर जाकर मिलती है, उसका संगम कहाँ होता है, ये आपको बताना है, उसका नाम क्या है। तो यदि इन दोनों का जहाँ पर संगम होता है उस स्थान का नाम आपको पता होगा तो आसानी से आप उसका आंसर बता सकते हैं। रुद्रप्रयाग होगा, देवप्रयाग होगा, हरिद्वार होगा या फिर केदारनाथ होगा। तो राइट आंसर होगा जहाँ पर ये संगम होता है या फिर मिलती है उसका नाम होगा देवप्रयाग। याद रखिएगा भारत की अलकनंदा और भागीरथी नदी का उत्तराखंड के टिहरी गढ़वाल जिले में देवप्रयाग स्थान पर मिलन होता है। और आगे इस नदी को किस नाम से जाना जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। आगे इस नदी को गंगा के नाम से जाना जाता है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, बी वाला होगा। चलिए अगला प्रश्न है, तिब्बत में सांगपो कहलाने वाली नदी कौन सी? काफी इंपॉर्टेंट, काफी पढ़ा होगा आपने इस प्रश्न के बारे में। गंगा नदी है, ब्रह्मपुत्र है, सिंधु है या फिर तिस्ता है, तो वो नदी है ब्रह्मपुत्र। याद रखिएगा भारत में बहने वाली ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में भी बहती है, जिसे वहां के क्षेत्र में सांगपो नदी के नाम से इसे जाना जाता है। तो राइट आंसर आपका क्या होगा, बी वाला होगा। अरुणाचल प्रदेश में भी इसे सियांग नदी के नाम से जाना जाता है। यदि पूछे कि ब्रह्मपुत्र नदी को अरुणाचल प्रदेश में किस नाम से जाना जाता है, तो इसे सियांग नदी के नाम से जाना जाता है अरुणाचल प्रदेश में। चलिए आगे बढ़ते हैं।
कौन सी पर्वत श्रेणी भारत में स्थित है? यहाँ पर देखिए चार पर्वत श्रेणी दी गई है, उसमें भारत में कौन सी स्थित है ये आपको बताना है। अराकान योमा है, सुलेमान है, साल्ट रेंज है या फिर पीर पंजाल है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जोर दीजिए अपने दिमाग पर और बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर इसका सही आंसर होगा पीर पंजाल। याद रखिएगा जो पीर पंजाल है ये भारत में स्थित पर्वत श्रेणी है। बाकी जो अरा अराकान योमा है, सुलेमान है, साल्ट रेंज है, ये कहाँ पर स्थित है इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो याद रखिएगा जो अराकान योमा है ये म्यांमार में स्थित है। बात करें साल्ट रेंज की तो साल्ट रेंज पाकिस्तान में स्थित है। सुलेमान की बात करें तो सुलेमान पाकिस्तान और अफगानिस्तान में स्थित है, जो कि पर्वत श्रेणी है। भारत में पूछी गई है तो आपका राइट आंसर पीर पंजाल होगा। यहाँ पर डी वाला विकल्प आपका सही होगा। भारत की किस नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है? यहाँ पर देखिए भारत की की वो कौन सी नदी है जिसे वृद्ध गंगा कहा जाता है? कृष्णा, गोदावरी, कावेरी या फिर नर्मदा। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है तो याद रखिएगा वो है गोदावरी। गोदावरी नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है और गोदावरी नदी को ही दक्षिणी गंगा के नाम से भी जाना जाता है। याद रखिएगा गोदावरी नदी को दक्षिणी गंगा के नाम से भी जाना जाता है तथा इसी नदी को वृद्ध गंगा के नाम से भी जाना जाता है। याद रखिएगा यह एक प्रायद्वीप नदी है जो कि महाराष्ट्र के नासिक जिले से निकलती है। कौन सी नदी? गोदावरी नदी। तो यहाँ पर बी वाला विकल्प आपका सही होगा। आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के तटीय भूभाग को क्या कहते हैं? आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के तटीय भूभाग के बारे में पूछा गया है, इसको क्या कहते हैं? कोकण, कोरोमंडल, पूर्व तट या फिर मालाबार तट। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपको पता होना चाहिए, इसे कोरोमंडल कहते हैं। आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के तटीय भूभाग को कोरोमंडल कहते हैं। यहाँ पर बी वाला विकल्प आपका सही होगा। सूखा रोग, इसके बारे में आपने पढ़ा होगा। सूखा रोग जो विटामिन डी की कमी से होता है, यहाँ शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? यहाँ पर देखिए दो प्रश्न बन रहे हैं, विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? सूखा रोग होता है। यह शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? त्वचा को, सॉरी बाल को, हड्डियां को या फिर रक्त को। चार विकल्प हैं आपके सामने, इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा हड्डियां को। याद रखिएगा सूखा रोग विटामिन डी की कमी से होता है और यहाँ मुख्यतः किसमें होता है? तो ये मुख्यतः बच्चों में होता है और इससे हड्डियों में विकृति पैदा हो जाती है या फिर कह सकते हैं हड्डियों का जो जो हड्डी अंग है इसको ये प्रभावित करता है सूखा रोग। तो आंसर आपका क्या होगा? यहाँ पर तीसरा वाला होगा और ये किसमें पाया जाता है? ज़्यादातर ये बच्चों में पाया जाता है। आगे बढ़ते हैं। जोग, जोग जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। नर्मदा है, कृष्णा है, गोदावरी है या फिर शरावती है। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा जो जोग जलप्रपात है ये शरावती नदी पर स्थित है। कौन सी नदी पर? शरावती नदी पर। याद रखिएगा, जोग जलप्रपात कर्नाटक के शरावती नदी पर स्थित है और इसकी ऊंचाई की बात करें तो इसकी ऊंचाई है दो सौ तिरपन मीटर। जोग जलप्रपात की ऊंचाई कितनी होगी? दो सौ तिरपन मीटर होगी। कौन सी नदी पर है? तो ये शरावती नदी पर है। यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। निम्नलिखित में से किस अंतर्राष्ट्रीय टेनिस प्रतियोगिता का आयोजन किसी तय स्थान पर नहीं होता है? जैसा कि हर बार एक तय स्थान होता है, उसमें हर बार जो अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता होती है वो एक तय स्थान पर होती है, लेकिन इन चारों विकल्पों में से एक ऐसा अंतर्राष्ट्रीय टेनिस प्रतियोगिता है जो कि तय स्थान पर नहीं होता है, उसके बारे में आपको बताना है। फ्रेंच ओपन है, डेविस कप है, यूएस ओपन है या फिर ऑस्ट्रेलियन ओपन है। का चार विकल्प हैं आपके सामने, इसमें से आपको बताना है। तो देखिए यहाँ पर यूएस ओपन, फ्रेंच ओपन और ऑस्ट्रेलियन ओपन ये एक तय स्थान पर होता है, लेकिन जो डेविस कप है ये हर बार एक नए स्थान पर आयोजित किया जाता है। तो राइट आंसर आपका क्या होगा यहाँ पर? बी वाला, डेविस कप। डेविस कप आपका राइट आंसर होगा। तेईसवां प्रश्न है, उच्च न्यायालय में अपील की जा सकती है यदि सत्र न्यायालय ने दंड दिया हो, एक वर्ष या फिर उससे अधिक दंड दिया हो तब की जा सकती है, दो वर्ष या उससे अधिक, तीन वर्ष या फिर उससे अधिक, या फिर चार वर्ष या उससे अधिक। तो उच्च न्यायालय में अपील आप तब कर सकते हैं यदि सत्र न्यायालय ने चार वर्ष या फिर उससे अधिक दंड दिया हो। यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। संविधान निर्माताओं के दर्शन और आदर्श संविधान में हम कहाँ देख सकते हैं? यहाँ पर देखिए, संविधान निर्माताओं के दर्शन और आदर्श आप संविधान में कहाँ पर देख सकते हैं, ये आपको बताना है। मूल अधिकार में, राज्य की नीति के निदेशक तत्व में, प्रस्तावना में या फिर मूल कर्तव्य में। यदि आप ध्यान से इन चारों विकल्पों को पढ़ेंगे तो आंसर आपके सामने है, वो है प्रस्तावना। याद रखिएगा, संविधान निर्माताओं के दर्शन और आदर्श संविधान में हम प्रस्तावना में देख सकते हैं। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत कोई भी व्यक्ति अपने मूल अधिकार के उल्लंघन के लिए सीधे उच्चतम न्यायालय में जा सकता है? वो कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद बत्तीस है, अनुच्छेद अट्ठाईस है, अनुच्छेद उनतीस है या फिर अनुच्छेद इक्कीस है, सॉरी इकतीस है। यहाँ पर आपको बताना है कौन सा अनुच्छेद है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा अनुच्छेद बत्तीस। यहाँ पर पहला वाला विकल्प आपका सही रहेगा। भाग तीन में दिए गए मूल अधिकारों के उल्लंघन पर कोई व्यक्ति अनुच्छेद बत्तीस में दिए गए संवैधानिक उपचारों के तहत सीधे उच्चतम न्यायालय में जा सकता है, क्योंकि सर्वोत्तम न्यायालय मूल अधिकारों की गारंटी देने वाली संस्था है। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा? पहला वाला। चलिए असम में मानस अभ्यारण्य प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है असम में मानस अभ्यारण्य? जो मानस अभ्यारण्य है दोस्तों एक टाइगर रिजर्व भी है और उसे यूनेस्को में भी शामिल किया गया है। कब किया गया है इसके बारे में हम थोड़ी देर बाद जिक्र करेंगे। सबसे पहले इसका आंसर जान लेते हैं कि असम में मानस अभ्यारण्य किसके लिए प्रसिद्ध है? हाथियों के लिए, रीछों के लिए, बाघों के लिए या फिर जंगली गधों के लिए। तो जो असम में मानस अभ्यारण्य है ये बाघों के लिए प्रसिद्ध है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसको टाइगर रिजर्व भी में रखा गया है और उसे यूनेस्को में भी शामिल किया गया है। तो इसको 1973 में, याद रखिएगा, मानस अभ्यारण्य बाघों के लिए प्रसिद्ध है। इसे 1973 में टाइगर रिजर्व तथा उन्नीस सौ पिचासी में यूनेस्को में शामिल किया गया। याद रखिएगा 1973 में टाइगर रिजर्व तथा 1985 में यूनेस्को में इसे शामिल किया गया था। कि इसे मानस अभ्यारण्य को, और ये कहाँ पर स्थित है? असम में स्थित है। किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये बाघों के लिए प्रसिद्ध है। इसे टाइगर रिजर्व में कब रखा गया? 1973 में, और इसे यूनेस्को में शामिल कर लिया गया था उन्नीस सौ पिचासी में। ध्यान दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। भारत की सबसे बड़ी सुरंग जवाहर सुरंग कौन से राज्य में स्थित है? जो भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू हैं उनके नाम पर रखा गया था इस सुरंग का नाम। तो आपको बताना है कि भारत की सबसे बड़ी सुरंग जवाहर सुरंग कौन से राज्य में स्थित है? हिमाचल प्रदेश में, राजस्थान में, पश्चिम बंगाल में या फिर जम्मू एवं कश्मीर में। तो ये है जम्मू एवं कश्मीर में। याद रखिएगा भारत की जो सबसे बड़ी सुरंग जवाहर सुरंग है ये जम्मू एवं कश्मीर राज्य में स्थित है। यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, भारत में कृषि को दुष्प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण तत्व कौन सा है? तापमान है, आर्द्रता है, पवन है या फिर ओलावृष्टि है? तो ये है ओलावृष्टि। जो भारी बारिश होती है उसे ही ओलावृष्टि कहते हैं और ये भारत में कृषि को दुष्प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है। तो यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। उच्चतम कोटि और सर्वोत्तम गुणवत्ता वाला कोयला। यहाँ पर देखिए उच्चतम कोटि और सर्वोत्तम गुणवत्ता वाला कोयले के बारे में पूछा गया है, कौन सा है? लिग्नाइट है, पीट है, बिटुमिनस है या फिर एंथ्रासाइड है। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। वो कोयला है एंथ्रासाइड। याद रखिएगा एंथ्रासाइड उच्चतम कोटि और सर्वोत्तम गुणवत्ता वाला कोयला है। इसमें जो कार्बन की सर्वाधिक मात्रा होती है वो कितने प्रतिशत होती है? तो याद रखिएगा ये 80 से 90% की होती है इसमें कार्बन की सर्वाधिक मात्रा। यहाँ जलते समय धुआं नहीं देता है। यदि पूछे कि भारत में कहाँ पाया जाता है तो याद रखिएगा यह भारत में जम्मू कश्मीर में पाया जाता है उच्चतम कोटि और सर्वोत्तम गुणवत्ता वाला कोयला, जो कि कौन सा होगा? एंथ्रासाइड होगा। चलिए अंतिम प्रश्न है, एक व्यक्ति जो वर्णांधता, वर्णांधता को यदि हम इंग्लिश में ट्रांसलेट करें तो इसका मतलब होता है कलर ब्लाइंड। जो कलर ब्लाइंड होते हैं प्रश्न में पूछा गया है कि एक व्यक्ति जो वर्णांधता से प्रभावित हैं उसे लाल रंग कैसा दिखता है। जो लाल रंग है, जो कलर ब्लाइंड व्यक्ति होते हैं उन्हें लाल रंग कैसा दिखाई देता है, ये पूछा गया है। पीला, नीला, हरा या फिर बैंगनी। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा हरा। याद रखिएगा, एक व्यक्ति जो वर्णांधता से प्रभावित है या फिर कलर ब्लाइंड से प्रभावित है उसे लाल रंग कैसा दिखाई देगा, हरा दिखाई देगा। यहाँ पर सी वाला विकल्प आपका सही होगा। तो यहीं पर आज के जो तीस प्रश्न थे पर्यावरण अध्ययन के, वो यहीं पर समाप्त होते हैं। आई होप आप तीस में से तीस अंक प्राप्त कर चुके होंगे। आपको कमेंट्स के माध्यम से बताना है कितने अंक आप प्राप्त आपने यहाँ पर की हैं तीस प्रश्नों में। यदि और भी आपको इस इनके practice set, इस प्रकार के practice set यदि आपको चाहिए तो आप कमेंट्स के माध्यम से बता सकते हैं। तो जल्दी ही दोस्तों एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे, जब तक के लिए धन्यवाद।